तो इंडिया में दोस्तो दो फीचर फोन ऐसे भी हैं जिसका एक यूनिक सा सेलिंग पॉइंट है इस यूनिक सेलिंग पॉइंट को अगर आप सुनते हैं तो एक बार खरिदने की मन अब ज़रूर बना सकते हैं क्या है ये दो फीचर फोन के नाम, प्राइस स्पेसिपिक्शन फीचर और इंडिया एविलिबिली डीटेल्स क्या होने वाले है चलिए इस विरे में जानते हैं तो मूब करते हैं सब्जेक के उपर तो फर्स्ट अब दोस्तो नाम के उपर मूब करते हैं तो ये दोनों फीचर फोन के नाम है सारे गामा कारवा मोबाइल M11 जिसका मॉडल नंबर है दोस्तो उजी के साथ साथ नेक्स्ट वाले फीचर फोन सारे गामा कारवा M21 लूक और अबर वर्वीव आप स्क्रीन के उपर देख सकते हैं फिलाल इसका की सेलिंग पॉइंट क्या है दोस्तो वीडियो चलते चलते आपको पता चलेगा तो अब अगर मूब करें ये दोनों फीचर फोन में आखिर आपको स्पेसिफिक जिन्स किस तरह का दिया जाएगा तो चलिए वो जान लेते तो यहां दोस्तो सारे गामा कारवा मोबाइल M11 में आपको जो बैटरी दिया जाएगा 1800MH का होने वाल है, डिस्पले साइज 1.8 इंजिस का होने वाल है दोनों फीचर फोन लगबग एक ही तरह का फीचर और स्पेसिफिकेशन के साथ लाँच हुआ है दोस्तों तो पहले जो डिफरेंस है मैं आपको वो बता देता हूँ तो M21 में दोस्तों आपको comparatively big display भी लेगा जो के 2.4 इंचिस का होने वाल है यहाँ आपको बैटरी भी बड़ा दिया गा है 2500MH का यह दो बिफरेंस है उसी के साथ साथ दोस्तों आपको कार्मा M21 में रेर साइड में extra आपको 0.3 Megapixel का एक सूटर दिया गा है मतलब है camera भी आपको मिल रहा है अब दोस्तों जो specifications में आपको बताने वाला हो दोनों feature phone में ही आपको copy देखने को मिलेगा तो यहाँ दोनों feature phone में ही आपको nano sim को support दिया जाएगा वो भी dual दोस्तों अगर आप चाहते हैं standard sim को use करना तो यहाँ आप कर पाएंगे अगर move करें next details के उपर तो यहाँ आपको 2.5D protection वाला एक display मिलेगा जो के non breakable होने वाले हैं दोस्तो M21 और M11 दोनों में ही यह feature आपको मिलने वाले है उसी के साथ यह दोनो feature phone में आपको MTK processor का support मिलने वाले है यहाँ दोस्तो आपको 3.5mm audio jack के साथ Bluetooth का support दिया जाएगा जिसको use करके दोस्तो आप external speakers यह जो external headphones होते हैं दोस्तो उसको आप use कर पाएंगे अब दोनों feature phone में ही RAM आपको 32MB का दिया जाएगा आप जानते हैं हर feature phone में इस तरह का मिलता है लेकिन दोस्तो यहाँ आपको card slot में एक 8GB का internal memory support दिया गया है जो के pre-occupy 6GB का होने वाले हैं मतलब आपको free space 2GB का मिलने वाले हैं अब दोस्तो नियूरी लॉंच यह दोनो feature phone के look और overview आपको उतना इंप्रस नहीं करेगा मैं जानता हूँ लेकिन कुछ feature ऐसे हैं जो सायद आपको impressive लगे जैसे के यहाँ आपको auto call record और phone book जैसे feature का support दिया जाएगा pre-installed game आपको दिया जाएगा wireless FM radio यहाँ आपको मिलने वाल है multi language support यहाँ आपको मिलने वाल है voice को दोस्तो यहाँ आप record कर पाएंगे as a voice recorder आपको dedicated आप मिलने वाल है उसे के साथ साथ दोस्तो यहाँ आपको mega या giant torch दिया जा रहा है जो के top में आपको देखने को मिलेगा जिसके लिए दोस्तो आपको dedicated switch भी दिया गया है तो आप दोस्तो सारे gamma कारवा M21 और M11 से जुड़े सभी details लग भग आप सुन चुके हैं लेकिन वो selling की point आखिर किया है तो आप जानते हैं दोस्तो सारे gamma का एक speciality है यह radio type एक device बनाता है जहाँ आपको pre-loaded old songs दिया जाता है तो इस feature phone में ही दोस्तो आपको अलग कुछ नहीं मिले वाल है यह आपको 1500 मतलब 1500 pre-loaded old songs आपको मिले वाल है अब दोस्तो अगर price details के उपर move करें तो दोस्तो यह आप screen के उपर दोनो feature phone का price details देख सकते हैं फिलाल दोस्तो best buying link आपको description में मिल जाएगा तो यह सबीते दोस्तो सारे gamma karma mobile M11 और सारे gamma karma mobile M21 से जुड़े सभी information जो आपको खरिदने से पहले जानना चाहिए होब बताएगा है सारे information इस दोनो feature phone से जुड़े दोस्तो आपको अच्छा लगा होगा और आपके लिए यह video useful सा भी दुआ होगा अगर है तो रिकेस्ट रहेगा दोस्तो इस वीडियो का आपके सोचल प्लाटपर्म में जरूर शेर कीजिएगा नीचे अपना opinion दीजिएगा उसे के साथ साथ दोस्तो वीडियो को लाइक करके जाएगा तब चले दोस्तो बहुत होगा बगबग वीडियो को यहीं पर conclude करते हैं मिलते हैं नेक्स कीशी वीडियो में इसी तरह का information लेके